हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका हमारे स्टडी व्यू Education चैनल में। आज की डिक्टेशन 70 वर्ड पर मिनट की स्पीड पे लिखेंगे। और स्टूडेंट्स, जैसे ही आप ये डिक्टेशन लिख लेते हो, प्लीज़ आप इसकी हिंदी ज़रूर करना। और क्रॉस चेक करने के लिए आपको जो इसका लिंक है आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा और टेलीग्राम चैनल का लिंक है जो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए। और स्टूडेंट्स, आपसे एक बात और कहना चाहूँगी कि राजस्थान के अंदर राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की तरफ से 100 वर्ड पर मिनट की स्पीड पे डिक्टेशन लिखना और उसका प्री एग्ज़ाम देना, पूरा उसके अंदर डिटेल बताई हुई है। और न्यू वैकेंसी भी आ गई है, हमने एक अलग से वीडियो बना करके इस वैकेंसी के ऊपर इसी चैनल पर अपलोड की है। तो आपको इस डिक्टेशन के डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक भी मिल जाएगा, उसमें पूरी डिटेल दी हुई है कि क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, किस स्पीड पे एग्ज़ाम होगा, क्या उसका वेतनमान रहेगा, एज क्या रही है, मतलब हर चीज़ उसके अंदर बताई हुई है। तो आप वो वीडियो भी ज़रूर देख लीजिए और अपनी तैयारी को और बेहतरीन बनाने के लिए आप हमारे स्टडी व्यू Education चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम हमारे चैनल पर उस वैकेंसी से रिलेटेड भी पूरा सिलेबस कवर करवाएंगे और डिक्टेशन भी उसी वैकेंसी से रिलेटेड देंगे। अभी राजस्थान में जो Rajasthan high court stenographer junior assistant की जो वैकेंसी आई है उसकी प्रिपरेशन चल रही है। तो स्टार्ट होती है डिक्टेशन तीन सेकंड बाद। रेडी स्टार्ट। महोदय, यह बड़ी अजीब बात है कि समाज के जिस वर्ग ने इस पूरे समाज की अधिक सेवा की हो, वह उन्हीं लोगों द्वारा सर्वाधिक प्रताड़ित और शोषित दलितों ने अन्याय, अभव और जान के खिलाफ संघर्ष किया, उससे मुक्ति पाने का प्रयास किया, तब तब उनको दिक्कत हुई। जिनके निजी स्वार्थ पर चोट पहुंचती थी या जो सदियों से आत्मसम्मान के लिए आगे कदम बढ़ाने की कोशिश की, उनको अपमानित होना पड़ा, प्रताड़ित होना पड़ा। विराम। अतीत में जो भी घटनाएं घटी हैं वे सब निंदनीय हैं। उनका सहारा लेकर जो कुम्हेर में हुआ उसके लिए प्रशासन को या राज्य के अधिकारी को दोषी न ठहराया जाए, यह बिल्कुल तर्कसंगत नहीं है।
पैरा महोदय, नारायणपुर की एक घटना ने झकझोर कर दिया है। हालांकि एक छोटी घटना है विराम, लेकिन अगर एक व्यक्ति की भी जान जाती है तो बदकिस्मती होती है, इसलिए मैं छोटी घटना नहीं करूंगा। उसमें उत्तर प्रदेश की सरकार को बर्खास्त कर एलओ शरणार्थियों के दो कैंपों में महिलाओं और बच्चों पर जब आक्रमण किया तो इजराइल के यहूदियों ने राजधानी तेल अबीब में प्रदर्शन करके प्रधानमंत्री को हटा दिया विराम। उनका तर्क था कि अगर हम आज लोगों की हत्याएं कर रहे हैं तो हम में और हिटलर में क्या फ़र्क था, जो हत्या क्रूर कर रहा था विराम। इसलिए मैं माननीय गृह मंत्री जी से यह कहना चाहूँगा, जो यह बयान दिया गया है यह राजस्थान सरकार का बनाया हुआ बयान है। मैं कई दिनों से देख रहा हूं कि चाहे अयोध्या का मसला हो, चाहे राजस्थान का हो, चाहे कोई मसला हो, केंद्र की सरकार अपनी अजीज का कहीं इस्तेमाल नहीं कर रही है विराम। जो दोषी हैं, जिनको दंडित होना चाहिए, उसको सत्ता से हटाया जाना चाहिए। अगर उन्हीं की रिपोर्ट पर आप बयान करेंगे तो सरकार का औचित्य क्या है विराम। इनकी जो अजसीज हैं उनका क्या औचित्य है क्वेश्चन मार्क। हली तारीख से छः तारीख घटनाएं बढ़ती रहें, लोगों के घरों को जला दिया जाए, सैकड़ों लोग बेघर बार पाए और इसके बाद भी किसी अधिकारी के खिलाफ कार्यवाही न हो, किसी को जेल न भेजा जाए, किसी के खिलाफ कोई कार्यवाही नहीं की गई।
विराम। यह एक ऐसा सवाल है जिस पर बड़ी लंबी बहस हो सकती है। विराम। इतना दर्दनाक मामला है कि आदमी जब सेंटिमेंटल हो जाता है और जब रोका जाता है तो अजीत जोगी की तरह कभी-कभी ऐसा होता है कि चेहरे को अच्छा नहीं लगता है। पैरा। दुनिया भर में आर्थिक स्वास्थ्य और समाज कल्याण के क्षेत्र में आज नए विचारों का उदय हो रहा है, क्योंकि लोगों को जो कुछ चाहिए उसके लिए पुराने तौर तरीके काफ़ी नहीं सिद्ध हो रहे हैं। विराम। हो सकता है कि हमारे यहाँ की नौजवान पीढ़ी की इस बात को वैसा एहसास न हो जैसा कि अन्य देशों के विचारशील लोगों को है। विराम। लेकिन वे उस भावना से बहुत दूर नहीं हैं। विराम। इसलिए यही मौका है कि हम साहस से काम लें और जीवन के सभी पक्षों के बारे में नए ढंग से सोचें तथा ऐसी राह निकालें जो हमें अपने लक्ष्य तक ले जाने वाली हो। हम लक्ष्य को कुछ वर्षों में ही प्राप्त नहीं कर सकते और मैं समझती हूँ कि कोई हमसे इसकी आशा भी नहीं करता। विराम। जो नितांत गरीब है वे भी चमत्कार की आशा नहीं करते। विराम। लेकिन वे यह अवश्य चाहते हैं कि हम सही दिशा में आगे बढ़ें। विराम। वे यह आशा अवश्य करते हैं कि चीज़ें ऐसे ढंग से बदलेगी कि उनके हितों का भी ध्यान रखा जा सके। विराम। इसलिए मुझे आशा है कि हम वही एकता और दृढ़ता प्रदर्शित कर सकेंगे, राष्ट्रीय लक्ष्य के प्रति वही चिंता व्यक्त कर सकेंगे जो हमने पिछले वर्ष के संकट के दौरान की थी। स्टॉप। स्टूडेंट्स, ऐसी और भी डिक्टेशन पाने के लिए आप हमारे स्टडी Education चैनल को सब्सक्राइब कर लें। डिक्टेशन को लाइक ज़रूर कर दीजिए स्टूडेंट्स, क्योंकि आपके एक लाइक से मेरा मोटिवेशन बनता है और मैं आपके लिए अच्छा अच्छा कंटेंट प्रोवाइड करवाने की पूरी कोशिश करूँगी। Thank you.